पाकिस्तान और भारत के टी ट्वेंटी के मैच में पाकिस्तान की भारत पर जीत के बाद से ही उत्तर प्रदेश में कई जगहों पर पाकिस्तान के समर्थन में या फिर देश को अपशब्द कहने की कई घटनाएं हुई। एक घटना jaunpur की है, हम आपको बताएंगे कि कैसे उस शख्स ने देश के प्रति बेहद ही आपत्तिजनक बोल बोले तो उसके साथ क्या हुआ, कैसे अब वो गिड़गिड़ाकर माफी मांग रहा है। हम आपको ये दिखाएंगे। ये भी बताएंगे कि अमित शाह के दौरे का के क्या हैं सियासी मायने, और साथ-साथ ये भी जानिए कि कल प्रियंका गांधी एक बार फिर किस किसान के घर जा रही हैं। नमस्कार, मैं हूं कुमार अभिषेक, आप देख रहे हैं UP Tak और हम हाजिर हैं अपना न्यूज शो आज का यूपी लेकर। naseem नाम का एक शख्स जो कि jaunpur के मछली शहर का रहने वाला है, उसका एक बेहद ही आपत्तिजनक वीडियो वायरल हुआ जिसमें वो अपने देश के प्रति ही अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहा है, गाली गलौज कर रहा है और यह वीडियो महज कुछ सेकंड का है। जैसे ही यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, पुलिस भी हरकत में आ गई। लोगों ने उसका नाम पता बताना सोशल मीडिया पर ही शुरू कर दिया। यह शख्स कौन है, कहां का रहने वाला है। जैसे ही यह वीडियो वायरल हुआ उसके तुरंत बाद पुलिस भी हरकत में आई और कुछ देर में ही उसे पकड़ लिया गया। लेकिन पकड़ने के बाद क्या हुआ, हवालात की पहली उसकी तस्वीरें आई और बाद में उसका एक वीडियो भी आया। हम आपको वो वीडियो तो नहीं दिखा सकते जिसमें वो हिंदुस-, हिंदुस्तान और अपने देश के प्रति बेहद ही आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन हम आपको वो दिखा रहे हैं कि जब वो हवालात में पहुंचा तो उसके बाद क्या हुआ।
क्या नाम है तुम्हारा?
मोहम्मद naseem, पिता का नाम रमजान, शादीगंज मोहल्ला, मछली शहर थाना, जिला jaunpur. हिंदुस्तान के लिए अनजाने में कल हमसे अपशब्द का उपयोग हो गया, जिसके लिए पूरे देशवासियों से हम क्षमा मांगते हैं। हिंदुस्तान में रहता हूँ, हिंदुस्तान का नमक हम खाते हैं, इसके लिए पूरे देशवासियों से निवेदन है, हमें माफ़ कर दो, ऐसा आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी। हिंदुस्तान जिंदाबाद।
माफी मांगते इस शख्स को देखिए, ये है सोशल मीडिया की ताकत। जैसे ही उसने देश के प्रति कुछ अपशब्द कहा, लोगों ने उसका पता ठिकाना ढूंढ निकाला और अब वो हाथ जोड़कर माफी मांग रहा है। चलते हैं अगली खबर की तरफ। गृह मंत्री अमित शाह लखनऊ में होंगे। लखनऊ में अमित शाह बीजेपी के अवध क्षेत्र की एक बड़ी मीटिंग करेंगे।
गृह मंत्री बनने के बाद चुनाव के पहले एक तरीके से संगठन को के कील कांटे दुरुस्त करने और साथ-साथ बीजेपी को कैसे 2022 के चुनाव में जीत दिलाई जाए, इसकी एक बड़ी रणनीति तय करने अमित शाह लखनऊ में होंगे। अवध प्रांत की इस मीटिंग में अवध के, अवध क्षेत्र के तमाम कार्यकर्ता, नेता उस मीटिंग में शिरकत करेंगे और सबों को वो जीत का मंत्र देंगे। लेकिन अमित शाह के सामने बड़ी चुनौती सामाजिक समीकरण को साधने की होगी। ऐसे वक्त में जब ओबीसी वोट बैंक में बिखराव दिख रहा है, जो एनडीए के साथी थे उनमें से कई का मोह भंग हो चुका है, कुछ समाजवादी पार्टी की तरफ जा चुके हैं। ऐसे में 2022 में एक बार फिर नए साथियों को जोड़ने पर उनकी नजर जरूर होगी। अवध क्षेत्र के कार्यकर्ताओं, बूथ प्रमुख, पन्ना प्रमुख, इसके अलावा अलग-अलग प्रकोष्ठों के लोगों से की इस मीटिंग के बाद अमित शाह शाम से मीटिंग की शुरुआत करेंगे और ये तमाम मीटिंग उत्तर प्रदेश में नए बन रहे समीकरण को देखते हुए हो सकती है। सभी प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान से लेकर सुनील बंसल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, दोनों उप मुख्यमंत्री सभी लखनऊ में होंगे और सभी मीटिंग्स में शिरकत भी करेंगे। सबसे अहम बात यह होगी कि अमित शाह एक बार फिर संगठन की कमान एक तरीके से अपने हाथ में लेकर काम करेंगे। अब सबकी नजर अमित शाह की इस मीटिंग पर होगी कि यहां से 2022 चुनाव तक का जो समय है उसमें और क्या-क्या नई चीजें सामने आती हैं, क्या कोई नया गठबंधन सामने आता है, जीत का मंत्र क्या होगा और कैसे बीजेपी 2022 के चुनाव में जाएगी। बहुत कुछ अमित शाह के इस दौरे से साफ होगा। उधर दूसरी तरफ Akhilesh yadav ने भी इस दिन के लिए अपने तरकश में तीर रखे हैं और कांग्रेस से आए दो नेता, पिता पुत्र पंकज मलिक और उनके पिता हरेंद्र मलिक, दोनों कल समाजवादी पार्टी ज्वाइन करेंगे। दरअसल मीडिया स्पेस Akhilesh yadav उस दिन जरूर लेना चाहते हैं जिस दिन बीजेपी या दूसरे बड़े दल कुछ कर रहे होते हैं। जिस जिस दिन प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश में रहे उस उस दिन Akhilesh yadav ने अपनी पार्टी के लिए कुछ बड़ा किया और कल जब अमित शाह लखनऊ में होंगे तो कांग्रेस के दो जाट नेताओं को वो शामिल कराएंगे। यानी कि अकेले बीजेपी पूरे दिन मीडिया स्पेस न ले जाए, माइंड स्पेस न कवर करे और इसमें भी समाजवादी पार्टी की चर्चा होती रहे, ये कोशिश दिखाई दे रही है।
अब अगली खबर। प्रियंका गांधी लखनऊ पहुंच गई हैं और अब वो ललितपुर जाएंगी। ललितपुर में पिछले दिनों एक किसान की यूरिया खरीद की लाइन में खड़े-खड़े गिरने से मौत हो गई थी और खाद का संकट काफी ज्यादा बढ़ गया है। प्रियंका गांधी लगातार किसानों के घर जा रही हैं और कल सुबह वो ललितपुर पहुंचेंगी, जहां मृत किसान के परिवार से मुलाकात करेंगी। दरअसल पिछले कुछ दिनों से उत्तर प्रदेश में यूरिया और खाद की किल्लत चल रही है, लंबी लंबी लाइनें देखी जा रही हैं और ललितपुर में एक किसान की ऐसी ही एक लाइन में हुई मौत के बाद से यह मामला गर्म है। प्रियंका गांधी एक बार फिर किसान के घर जा रही हैं और देखना यह है कि क्या वो वहां आसानी से पहुंच पाती हैं या फिर प्रशासन उन्हें रोकता है, क्या कोई हाई वोल्टेज ड्रामा होता है। तो यह था आज का यूपी। हम फिर हाजिर होंगे, तब तक आप देखते रहिए UP Tak.